नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज से Chhath महापर्व शुरू, Ganga स्नान कर Chhath व्रतियों ने कद्दू भात का लगाया भोग। Chhath की छुट्टी को लेकर back foot पर शिक्षा विभाग। Bihar में बालू माफिया को लेकर नीतीश सरकार ने बनाया प्लान। कॉलेज विश्वविद्यालय के हर शिक्षक को प्रतिदिन कम से कम पांच कक्षाएं लेना अनिवार्य। ओडीआई रिकॉर्ड्स देख समझे विश्व कप 2023 में कौन सी टीम जीत सकती है कप। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आज से Chhath महापर्व शुरू, Ganga स्नान कर Chhath व्रतियों ने कद्दू भात का लगाया भोग। आज यानी कि 17 नवंबर से महापर्व Chhath की शुरुआत नहाए खाए के साथ हो गई है। बता दें, कार्तिक शुक्ल पक्ष चतुर्थी तिथि को Chhath पर्व का पहला दिन नहाए खाए मनाया जाता है, जिसकी शुरुआत Chhath व्रतियों के द्वारा किसी भी नदी, तालाब या अन्य किसी भी जलाशय में स्नान कर की गई है। बता दें कि आज नहाए खाए के दिन Chhath व्रतियों के द्वारा अरवा चावल, चने की दाल, अगस्त का फूल, नया आलू, फूल गोभी से बनी सब्जी और कद्दू की सब्जी का प्रसाद खाया गया है, जिसमें सेंधा नमक का इस्तेमाल किया गया है। इसके अलावा आज लाल की जगह हरी मिर्च का उपयोग किया गया है। वहीं नहाए खाए के बाद Chhath Puja का दूसरा दिन खरना के रूप में मनाया जाता है। तीसरे दिन Chhath व्रती निर्जला उपवास कर शाम के वक्त लोग डूबते हुए सूर्य को अर्घ्य अर्पित करते हैं। वहीं चौथे दिन अहले सुबह भगवान भास्कर के उदयमान स्वरूप को अर्घ्य दिया जाता है। CM Nitish ने चार दिवसीय महापर्व Chhath के अवसर पर राज्यवासियों को दी बधाई एवं शुभकामनाएं। आज से यानी कि 17 नवंबर से Chhath महापर्व की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में इस पर Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा लोक आस्था के चार दिवसीय महापर्व Chhath के अवसर पर प्रदेश एवं देशवासियों को अपनी बधाई एवं शुभकामनाएं दी गई है। मुख्यमंत्री के द्वारा ट्वीट कर लिखा गया है कि लोक आस्था का यह महापर्व आत्मानुष्ठान का पर्व है, जिसमें लोग आत्मिक शुद्धि और निर्मल मन से डूबते हुए सूर्य और उदयमान भगवान सूर्य को अर्घ्य अर्पित करते हैं। बता दें कि CM Nitish ने लोक आस्था के महापर्व Chhath के अवसर पर भगवान भास्कर से राज्य की प्रगति, सुख समृद्धि और सौहार्द के लिए प्रार्थना की है तथा राज्यवासियों से अपील की है कि वे इस महापर्व को मिलजुल कर आपसी प्रेम, पारस्परिक सद्भाव और शांति के साथ मनाएं। Chhath की छुट्टी को लेकर back foot पर शिक्षा विभाग। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद के द्वारा राज्य के सभी जिला पदाधिकारी को पत्र लिख यह जानकारी दी गई है कि Chhath Puja को लेकर 19 और 20 नवंबर को शिक्षकों को स्कूलों में योगदान नहीं देना होगा, यानी कि ये दो दिन छुट्टी रहेंगे। ऐसे में जो भी शिक्षक बच जाएंगे उन्हें 21 नवंबर को योगदान करा दिया जाएगा, ताकि 22 नवंबर को स्कूल खुलने के साथ ही शिक्षक बच्चों को पढ़ाना शुरू कर देंगे। बता दें कि इससे पहले शिक्षा विभाग की ओर से निर्देश जारी कर कहा गया था कि शिक्षकों को Chhath की छुट्टी नहीं मिलेगी, जिससे कि शिक्षकों में इस आदेश को लेकर नाराजगी बनी हुई थी। हालांकि अब Chhath से पहले के के पाठक के द्वारा अपने फरमान को पलटते हुए नया निर्देश जारी कर दिया गया है।
Bihar से Delhi और UP के बीच चलने वाली छह ट्रेनें रद्द। ठंड के समय में कोहरे की वजह से ट्रेनों के परिचालन में समस्या आती है। इसको देखते हुए रेलवे की ओर से हर साल ठंड के दिनों में कुछ ट्रेनों के परिचालन को रद्द कर दिया जाता है। इसी के तहत इस साल भी रेलवे के द्वारा ठंड को देखते हुए कुछ ट्रेनों के परिचालन को रद्द कर दिया गया है। बता दें कि रेलवे की ओर से Bihar के विभिन्न शहरों से Delhi एवं उत्तर प्रदेश की ओर से जाने वाली छह ट्रेनों को रद्द किया गया है। मालूम हो कि छह ट्रेनें अगले तीन महीने तक दिसंबर महीने से रद्द रहने वाली हैं। ऐसे में इससे यात्रियों को परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। जिन छह ट्रेनों को रद्द किया गया है उनमें Katihar Delhi Champaran Humsafar express, Delhi Katihar Champaran Humsafar express, Sitamarhi Anand Vihar express train, Anand Vihar Sitamarhi train, Muzaffarpur Prayagraj Rambagh we weekly train और प्रयागराज रामबाग मुजफ्फरपुर ट्रेन शामिल है। Bihar में बालू माफिया को लेकर नीतीश सरकार ने बनाया प्लान। राज्य के खान एवं भूतत्व मंत्री रामानंद यादव के द्वारा बीते दिन गुरुवार को जमुई में दरोगा प्रभात रंजन के बलिदान स्थल का निरीक्षण करने और नदियों में बेतरतीब तरीके से हुए बालू उठाव का मुआयना करने के दौरान जमुई में इलाजरत होमगार्ड जवान राजेश शाह तथा उनकी पत्नी से भी मुलाकात की और सरकार की तरफ से हर संभव सहायता मुहैया कराने का भरोसा दिया। उन्होंने कहा कि सख्त हिदायत देते हुए कहा कि किसी भी कीमत पर बालू का अवैध खनन बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने शेष बचे बालू घाटों की भी नीलामी सुनिश्चित करने का निर्देश देते हुए छोटे-छोटे घाटों का भी प्रस्ताव विभाग में भेजने का टास्क खनिज विकास पदाधिकारी को दिया है। विभाग के द्वारा यह तय किया गया है कि जमुई और लखीसराय की नदियों से एक मीटर की गहराई तक ही बालू का उठाव किया जाएगा। शिक्षक के एक दशमलव एक तीन लाख सीटों के लिए रजिस्ट्रेशन की आज अंतिम तिथि। Bihar लोक सेवा आयोग यानी कि बीपीएससी की द्वितीय अध्यापक नियुक्ति परीक्षा में शामिल होने के लिए आज रजिस्ट्रेशन व शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि है। ऐसे में जिन लोगों के द्वारा अब तक रजिस्ट्रेशन व शुल्क जमा नहीं किया गया है वह अभी ही आयोग की website H T T P S colon slash slash W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in slash पर जाकर अपने रजिस्ट्रेशन व शुल्क जमा कर सकते हैं। बता दें कि यदि किसी अभ्यर्थी के द्वारा रजिस्ट्रेशन कर लिया गया है लेकिन शुल्क जमा नहीं किया गया है तो उनके निबंधन को रद्द कर दिया जाएगा। वहीं जिन अभ्यर्थियों के द्वारा आज अपना रजिस्ट्रेशन व शुल्क जमा कर लिया जाता है वह 25 नवंबर 2023 तक इसके लिए अपना आवेदन कर सकते हैं। Sharda sinha के Chhath गीत के सफलता के पीछे इनका भी है हाथ। लोकगीत की कोकिला कही जाने वाली Sharda sinha के Chhath गीतों को लोगों के द्वारा खूब पसंद किया जाता है। लेकिन बता दें कि ये गीत हृदय नारायण झा के द्वारा लिखी जाती है। हृदय नारायण झा के द्वारा एबीपी न्यूज से बात करते हुए कहा गया कि वह Sharda sinha के साथ पिछले 12 वर्षों से जुड़े हुए हैं। उनकी जो डिमांड होती है वह काफी अलग होती है। Sharda sinha के गाने के एक एक शब्द का अर्थ होता है। उन्होंने कहा कि Sharda sinha के गानों में हमारे ग्रंथों में मौजूद शब्दों का उपयोग होता है। कई शब्दों को वो खूब भी बताती है। वो कठिन शब्दों को आसान भाषा में गाती है। ऐसे में मैं उनके शब्द और उनकी भाषा को समझ गया और उनके लिए गीत लिखता हूँ। मैंने कई ऐसे गीत उनके लिए लिखे हैं जो हिट हुए हैं। उन्होंने बताया कि उनकी ज्यादातर गीत मैथिली, मगही और भोजपुरी में होती है।
Bihar में 7,910 पदों पर नियुक्त होंगे डॉक्टर। Bihar सरकार की ओर से लगातार राज्य के युवाओं को रोजगार देने के लिए नए नए कदम उठाए जा रहे हैं। इसी कड़ी में सरकार के द्वारा मेडिकल की पढ़ाई पूरी कर सरकारी डॉक्टर बनने की इच्छा रखने वाले युवाओं को भी मौका दिया जाएगा। बता दें कि सरकार की ओर से डॉक्टर के 7,910 पदों पर बहाली की घोषणा की गई है। हालांकि अभी तक आधिकारिक रूप से बहाली को लेकर विज्ञापन जारी नहीं किया गया है, लेकिन इसको लेकर कवायद जारी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar में करीब इक्कीस हजार से ज्यादा डॉक्टरों के पद सृजित है। इसमें करीब तेरह हजार कुछ पदों पर ही डॉक्टर कार्यरत हैं। इस कारण बाकी बचे करीब 8000 पदों को भरने के लिए बहाली निकाली जाएगी। कॉलेज विश्वविद्यालय के हर शिक्षक को प्रतिदिन कम से कम पांच कक्षाएं लेना अनिवार्य। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के सभी विश्वविद्यालयों के कुल सचिवों और कॉलेज प्राचार्यों को दिशा निर्देश जारी कर यह जानकारी दे दी गई है कि राज्य के विश्वविद्यालयों और कॉलेज में कार्यरत हर शिक्षक को प्रतिदिन कम से कम पांच कक्षा लेना अनिवार्य है। बता दें कि विभाग की ओर से यह स्पष्ट कर दिया गया है कि जिन शिक्षकों के द्वारा इस आदेश का पालन नहीं किया जाएगा उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मालूम हो कि विभाग के पदाधिकारी के द्वारा कॉलेज प्राचार्यों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से होने वाली समीक्षा बैठक में हर दिन शिक्षकों के द्वारा लिए गए कक्षा की जानकारी ली जाएगी। बता दें कि इस संबंध में विभागीय पदाधिकारी का कहना है कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के प्रावधान के अनुसार शिक्षकों को प्रतिदिन पाँच घंटे संस्थान में रहना अनिवार्य है। इसी के अंतर्गत विभाग की ओर से यह निर्णय लिया गया है। जून से बनेगा बछवाड़ा हाजीपुर महनार का दूसरा खंड। राज्य में बहत्तर किलोमीटर एनएच एक सौ बाईस बी दो लेन पछवाड़ा हाजीपुर महनार के दूसरे खंड का निर्माण अगले साल यानी कि वर्ष 2024 के जून महीने से शुरू होने की संभावना है। बता दें कि इसका निर्माण दो चरणों में किया जाना है, जिसमें से 30 किलोमीटर लंबाई में निर्माण शुरू करने की मंजूरी के लिए केंद्र सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय को प्रस्ताव भेज दिया गया है। तो वहीं करीब बयालीस किलोमीटर पर लंबाई में निर्माण कार्य चल रहा है। इसको केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के द्वारा इसको लेकर पहले ही प्रस्ताव पर मंजूरी दे दी गई थी। यह मार्ग पटना से बरौनी के बीच वैकल्पिक मार्ग हुआ। वहीं इस सड़क के निर्माण होने से बछवाड़ा समेत बेगूसराय जिला वासियों को सीधे हाजीपुर के रास्ते Bihar की राजधानी पटना पहुंचने में आसानी होगी। गांधी मैदान से आकाशवाणी तक खोदी जाएगी दोहरी मेट्रो सुरंग। Patna metro के भूमिगत सुरंग के नए फेज का काम जो कि गांधी मैदान से आकाशवाणी तक दोहरी मेट्रो सुरंग बनाई जाएगी वह Chhath के बाद शुरू किया जाएगा। बता दें कि दोनों सुरंगों की खुदाई एक साथ शुरू की जाएगी। इसके लिए टनल बोरिंग मशीन की सॉफ्ट लॉन्चिंग जमीन से बावन फीट नीचे गहराई में की जा चुकी है। मालूम हो कि गांधी मैदान से आकाशवाणी स्टेशन तक की दूरी करीब नौ सौ छियासठ मीटर है। इतनी लंबी सुरंग खोदने में करीब पाँच से सात महीने का समय लग सकता है। इस बारे में Delhi मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि फिलहाल दोनों टीबीएम को लॉन्च करने से पहले जोड़ने की प्रक्रिया पूरी की जा रही है। वर्तमान में Patna metro के अंडरग्राउंड मेट्रो लाइन व स्टेशन के लिए दो टीबीएम मशीनों से खुदाई की जा रही।
दशरथ मांझी को भारत रत्न दिलाने पर जेडीयू का जीतन राम मांझी से सवाल। जेडीयू प्रवक्ता हेमराज राज के द्वारा Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और हम पार्टी के मुखिया जीतन राम मांझी से माउंटेन मैन दशरथ मांझी को भारत रत्न दिलाने की मांग पर सवाल पूछा गया है। उन्होंने कहा कि जीतन राम मांझी Bihar की राजनीति में लंबे समय से रहे हैं, हमेशा अपने परिवार के लिए राजनीति में स्थापित हुए। महागठबंधन में शामिल थे तो भाजपा से मिलने के लिए Delhi जाते थे। जब मीडिया ने पूछा तो कहा कि दशरथ मांझी के लिए भारत रत्न मांगने गए थे, अब तो भाजपा में है तो अभी भी तक दशरथ मांझी को भारत रत्न की उपाधि क्यों नहीं मिली। उन्होंने कहा कि अमित शाह से मिलने के लिए जाते हैं तो उनका गेट के बाहर ही चप्पल जूता उतरवा दिया जाता है। उस वक्त इनका स्वाभिमान कहाँ चला जाता है। इनको अपनी जाति की चिंता नहीं है, इन्हें अपनी और अपने परिवार की चिंता है। भाजपा के सम्राट ने सीएम नीतीश को बताया गार्जियन। आज Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar से भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा एक खास अनुरोध किया गया है। उन्होंने कहा कि सीएम नीतीश लंबे समय से Bihar के मुख्यमंत्री रहे हैं, वे Bihar के गार्जियन हैं, लेकिन अब वे थक चुके हैं, वे बीमार दिख रहे हैं। ऐसे में Bihar के सभी दलित और महिलाएं चाह रहे हैं कि Nitish kumar आराम करें। उन्होंने कहा कि सीएम नीतीश आराम करके तरोताजा होकर आए, उसके बाद हम फिर से उनके साथ राजनीति करेंगे। वहीं सीएम नीतीश के द्वारा Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दिलाने की मांग पर उन्होंने कहा कि विशेष राज्य के दर्जे की मांग के लिए Nitish kumar हाथ जोड़ रहे थे, लेकिन हम उनके पैर पकड़ते हैं कि पहले वे आराम करें और अपने शरीर को ठीक करें। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव चार दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव दो एक रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव नौ एक रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव एक चार रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव आठ छह रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ चार रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव छह नौ रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव पाँच शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव एक तीन रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। ओडीआई रिकॉर्ड्स देख समझे विश्व कप 2023 में कौन सी टीम जीत सकती है कप। विश्व कप 2023 का फाइनल मुकाबला 19 नवंबर को भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। बता दें कि ओडीआई रिकॉर्ड्स पर नजर डालें तो अब तक अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में भारतीय टीम के द्वारा कुल 19 वनडे मैच खेले गए हैं, जिसमें से 11 मैचों में जीत हासिल की गई है तो वहीं 8 मैचों में हार का सामना करना पड़ा। वहीं दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलिया की टीम के द्वारा इस मैदान पर कुल छह वनडे मैच खेले गए हैं, जिसमें से चार मैचों में टीम ने जीत हासिल की तो वहीं दो मैचों में हार का सामना करना पड़ा। बता दें कि दो मैच ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच ही साल 1986 और 2011 में खेले गए थे, जिसमें ऑस्ट्रेलिया को हार का सामना करना पड़ा था। बता दें कि इसमें मैच में 2003 विश्व कप के बाद दोनों टीम एक दूसरे के सामने फाइनल में टकराएगी। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, एन एच एक सौ बाईस बी दो लेन पचवाड़ा हाजीपुर मनहार की लंबाई कितनी है? ऑप्शन ए बहत्तर किलोमीटर, ऑप्शन बी अस्सी किलोमीटर, ऑप्शन सी सड़सठ किलोमीटर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बहत्तर किलोमीटर। अगला सवाल, Bihar से Delhi और UP के बीच चलने वाली कितनी ट्रेनों को रद्द किया गया है? ऑप्शन ए सात ट्रेनें, ऑप्शन बी आठ ट्रेनें, ऑप्शन सी छह ट्रेनें, ऑप्शन डी दो ट्रेनें। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी छह ट्रेनें। अगला सवाल, गांधी मैदान से आकाशवाणी स्टेशन तक की दूरी कितनी है? ऑप्शन ए करीब नौ सौ छियासठ मीटर, ऑप्शन बी करीब 80 मीटर, ऑप्शन सी करीब 90 मीटर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए करीब नौ सौ छियासठ मीटर। अगला सवाल, कॉलेज विश्वविद्यालय के हर शिक्षक को प्रतिदिन कम से कम कितनी कक्षाएं लेना अनिवार्य है? ऑप्शन ए सात, ऑप्शन बी आठ, ऑप्शन सी पाँच, ऑप्शन डी दो। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पाँच। अगला सवाल, Bihar में डॉक्टर के कितने पदों पर नियुक्ति होने वाली है? ऑप्शन ए सात हजार, ऑप्शन बी आठ हजार एक सौ, ऑप्शन सी पाँच हजार एक सौ बीस, ऑप्शन डी सात हजार नौ सौ दस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सात हजार नौ सौ दस। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, नोनो गोलू कुमार, मोहम्मद फहीम, गोनर शर्मा, बिट्टू कुमार, दिलीप मंडल मंसारा, सुजीत यादव, मुकुंद कुमार, मुटु रंगीला, नौसद अंसारी, ऋषिकेश शाह, मुटु रंगीला, विजेंद्र सिंह, मोहम्मद सकीर हुसैन, उमेश सिसदेव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, Sharda sinha के द्वारा गाया गया कौन सा गाना आपका मन पसंदीदा है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।